हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मैं हिमांशु स्वागत करता हूँ आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज कॉमिक में सुपर कमांडो ध्रुव का एक धमाकेदार कॉमिक विशेषांक DHRUVISHYA का दूसरा भाग। पुलिस के जासूस का पता मैं तुमको बिना खर्चे के बता दूँगा। यही यही है वो, और तू है वह जासूस पैट्रिक। बस मुझे इस बात का पता नहीं है कि मुझ तक पहुँचने के लिए तुमने चाल तो अच्छी चली सुपर कमांडो ध्रुव, पर इस मौके से, इस मौके के लिए मैं पहले से ही तैयार था। मैं भी। तुमको तो मैंने पहले कभी नहीं देखा, शायद तुमको किसी खास काम के लिए इंपोर्ट किया गया है। और मैं ये जानना चाहता हूँ कि इन छोटे मोटे माफिया डॉन्स का सहारा लेकर तुम कौन सा बड़ा काम करना चाहते हो? मैं कौन हूँ ये बताकर मैं तुम्हारा मज़ा खराब करना नहीं चाहता, और मेरा मकसद क्या है ये पता करना तुम्हारा काम है। बाकी रही इन माफिया डॉन्स की बात, तो इनका काम खत्म हो चुका है। मैं अपने मकसद के लिए इनके साधनों का प्रयोग करना चाहता था और वह मैं पूरा कर चुका हूँ। धन्यवाद दोस्तों। तुमने इनको मार डाला, पर कैसे? बस लेजर सर्चर रे। मैंने इनके शरीर और ब्रेन का कनेक्शन काट दिया और दोनों ही चीजें एक दूसरे के बगैर जी नहीं सकती। वैसे तुमको तो खुश होना चाहिए, क्योंकि मैं तुम्हारा ही काम कर रहा हूँ, अपराधियों को टपकाने वाला। मैं उनको टपकाता नहीं हूँ, सजा दिलवाता हूँ। वैसे कौन हो तुम? लेजर सर्जर रे से रे जैसा नाम तो मैंने पहले कभी नहीं सुना। मैं समय से आगे चलता हूँ, लोग मुझे बूमर कहते हैं, दोस्त भी और दुश्मन भी। अब चलता हूँ, बहुत काम करना है। उधर नहीं बूमर, लॉकअप का रास्ता इधर से है। मुझे बहुत चौकन्ना रहना होगा। मुझे इसकी शक्तियों के बारे में ज़्यादा पता नहीं है, पर उम्मीद है कि टाइटेनियम जैसी मजबूत मेटल से बने ये स्टार कफ्स इसको बांध कर रख पाएँगे। गुड, टाइटेनियम मेटल है। इसका लॉक भी बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। हाई क्लास कफ्स हैं। इनको तोड़ना तो मुश्किल है, पर इनको खोलने की एक मास्टर की है मेरे पास, वाइब्रेटर की। अमेजिंग, ये तो हर काम के लिए अलग अलग तरह की एनर्जी का प्रयोग करता है। ऐसी हाई टेक्नोलॉजी इसके पास आई कहाँ से? तुमने मेरे तीस सेकंड बर्बाद कर दिए हैं ध्रुव। इसके बदले मैं मैं तुम्हारी जिंदगी को बाकी, जिंदगी के बाकी बचे साल बर्बाद कर दूँगा। अब अगर तू जिया भी तो अपंग बनकर जिंदगी काटेगा। आह! क्योंकि इस हाई पावर शॉक से कोई इंसान बच नहीं सकता। सुपर कमांडो ध्रुव, तुम्हारा कैरियर खत्म हो चुका है। सही कहा, तुम्हारा कैरियर खत्म हो चुका है बूमर। तो तुम शॉक से बच गए? इम्पॉसिबल। शॉक लगने के लिए जमीन से संपर्क होना जरूर हुआ था बूमर, और उस वक्त मेरा शरीर हवा में ही था। उफ, अब मैं तुम्हारे दिमाग का संपर्क तुम्हारे शरीर से काट दूँगा। लेजर सर्जर रे छोड़ूँगा तुम पर। तुम ऐसा कर सकते हो तो पहले ही कर लेते बूमर। मेटल की इन चमकती दीवारों के बीच में तुम किसी भी एनर्जी ब्लास्ट का प्रयोग नहीं कर सकते, क्योंकि तुमको डर है कि इन दीवारों से रिफ्लेक्ट होकर एनर्जी रेज कहीं तुमसे ही ना टकरा जाएँ। तो तुम वाकई में तारीफ़ के काबिल हो। ये मेरा सौभाग्य है कि मुझे तुमसे हारने का मौका मिला, पर मुझे अपना काम तो पूरा करना ही है। मुझे जाना ही होगा। एरोर और एक्टिवेट। What? ये क्या हो रहा है? ओ गॉड, पूरे कॉरिडोर में लगी मेटल प्लेट्स अपने आप आपस में जुड़कर एक अनोखा प्लेन बना रही हैं। ये क्या चीज़ थी? अगर ऐसी शक्ति वाला इंसान मास डिस्ट्रक्शन करेगा तो मैं उसे रोकूँगा कैसे? सन पाँच हज़ार बासठ। मुझे वो चाहिए मॉम, वो तुम्हारी पड़ी हुई है। अब ध्रुव की नई गाथाएँ कहाँ आती हैं? नो मैम, ध्रुव जी का लेटेस्ट एडवेंचर है और क्रिटिक्स का कहना है कि अब तक का उनका ग्रेटेस्ट एडवेंचर है। इसका नाम है मैंने मारा ध्रुव को। इसका दूसरा पार्ट हत्यारा कौन भी है हमारे पास। लेकिन नए एडवेंचर आए कहाँ से? कोई नई आर्कियोलॉजी आर्कियोलॉजिकल साइट मिली है क्या? नो मैम, शायद आपने सुना नहीं है। एक नई इन्वेंशन हुई है, टाइम एक्सप्लोरर। इस मशीन की मदद से हम पास में जाकर गुजरे हुए हर पल को एक्सप्लोर कर सकते हैं। हमने इसी टाइम एक्सप्लोरर की मदद से ध्रुव जी के उन एक्सप्लॉइट्स को डिजिटली रिकॉर्ड और रियल लाइफ एनिमेट किया है। मुझे यही चाहिए मॉम, यही चाहिए और अभी चाहिए। ये नया एडवेंचर डाउनलोड करने के लिए आप उतना बुक कंसोल लाई हैं या नया खरीदेंगी? नहीं नहीं, इतनी महँगाई में नया कौन खरीदेगा? मेरे पास एक कंसोल है। कमाल है यार, मेरी कहानियाँ न्यूज़पेपर में छपती हैं और ध्रुव की बुक स्टोर्स पर बिकती हैं। क्योंकि यह इनका, उनका, हमारा सबका भगवान बन चुका है। लोग उसके एडवेंचर पढ़कर व्हाट यू से चकित रह जाते हैं। जानता हूँ, पर मैं खुद ध्रुव का फ़ैन हूँ, लेकिन असलियत तो यह है कि मेरा दिमाग ध्रुव से तीन हज़ार साल ज़्यादा एडवांस है। मुझे फाइटिंग की जो टेक्निक्स पता हैं, उसके बारे में तो उसने सुना तक नहीं होगा। और स्टार लाइन अब सॉलिड एनर्जी रे लाइन बन गई है। ये तो वह सपने में भी सोच नहीं पाया होगा। और मैं शर्त लगाकर कह सकता हूँ कि अगर आज जैसे खतरनाक टेक्नोलॉजिकल एडवांस क्रिमिनल और किलर अगर ध्रुव के टाइम में होते तो उसकी एक कहानी बन पाती और वह भी अधूरी, जबकि मैं साल में ऐसे पाँच विलेंस को पकड़कर आइसोलेटर में बंद कर देता, बंद करता हूँ। मैं जानता हूँ कि ऐसा होना असंभव है, लेकिन अगर एक बार, सिर्फ़ एक बार मेरा और ध्रुव का सामना हो सकता तो दुनिया को पता लग जाता कि पापा का मैसेज आ रहा है। Yes dad, any breaking news? यह सचमुच एक ब्रेकिंग न्यूज़ है। लिप्सी, यह न्यूज़ हमारे पूरे सिस्टम को ब्रेक कर सकती है। मैं फ़ोन पर ज़्यादा डिटेल नहीं बता सकता। तुम तुरंत मेरे पास लैब में आओ और अगर ध्रुविश तुम्हारे साथ ही है, साथ ही हो तो उसको भी ज़रूर लेती आओ। लैब में। What happened dad? आपको ज़्यादा ही परेशान है? बताइए क्या प्रॉब्लम है? मैं उसे चुटकियों में दूर कर दूँगा मिस्टर वॉल्टर। प्रॉब्लम है बूमर। बूमर? वो वो नोटोरियस क्रिमिनल जो कभी आपकी लैब का चीफ ऑपरेटर हुआ करता था? उसको तो मैंने दो साल पहले ही पकड़कर आइसोलेटर में डाल दिया था। वही तो उसके लिए वरदान बन गया। उसको शांति से काम करने का मौका मिल गया। उसने आइसोलेटर में भी लैब ज्वाइन कर ली और टाइम एक्सप्लोरर पर काम शुरू कर दिया। टाइम एक्सप्लोरर? इसका ज़िक्र तो बुक शॉप वाली गाइड गर्ल भी कर रही कर रही थी।
ठीक कह रहे हो तुम। फ़िलहाल दुनिया में सिर्फ़ एक टाइम एक्सप्लोरर है और वह सरकार की कड़ी सुरक्षा में उसके प्रयोग के लिए इजाज़त लेनी पड़ती है। उस पर हम गुजरे हुए समय की सिर्फ़ तस्वीरें देख सकते हैं किसी टीवी शो की तरह। पर बूमर ने टाइम एक्सप्लोरर में सुधार की और उसकी मदद से वह सिर्फ़ भूतकाल के दृश्यों को देख पाने में ही नहीं, बल्कि वस्तुओं को भी पास्ट में भेजने में सफल हो गया। इस नई टाइम एक्सप्लोरर मशीन का प्रयोग उसने सबसे पहले जेल से भागने में किया। उस बीते टाइम में जाकर जब तुम उसके पीछे नहीं लगे थे, उसने भविष्य बदल डाला था। उसको अब पता था कि तुम उसको कैसे पकड़ोगे, इसलिए वह बचकर भाग निकला। भाग निकला पर कहाँ? आज की दुनिया में तो हर स्क्वायर फीट पर कैमरे लगे हुए हैं, अब तक तो उसे पकड़ा जाना चाहिए था। ज़रूर पकड़ा जाता अगर वह इस दुनिया में होता तो। मतलब? मतलब यह कि बूमर मॉडिफाइड टाइम एक्सप्लोरर की मदद से भूतकाल में जा पहुँचा है 2010 में, यानी ध्रुव के युग में। पर क्यों? यही जानना हमारा पहला लक्ष्य था, इसलिए मैंने इस टाइम एक्सप्लोरर को अपनी लैब में खुद बनाया। इसमें 2010 की इमेजेस देखी, इससे पता चला कि बूमर उस युग में न्यूक्लियर बम बनाने की जानकारी हासिल करने गया है। न्यूक्लियर बम? ये कैसा बम होता है? आज के लोग इस बारे में नहीं जानते। यह जानकारी क्लासिफाइड है, अत्यंत गुप्त। God, classified, what a sensational news. इस न्यूज़ को लीक करने की सोचना भी मत बेटी, वरना मैं भी तुमको आइसोलेटर में जाने से बचा नहीं पाऊँगा। हाँ तो मैं न्यूक्लियर बम की बात कर रहा था। न्यूक्लियर बम ऐसा विनाशकारी हथियार है जो पूरे संसार को दो सेकंड में खत्म कर सकता था। 2010 के आसपास संसार के कई देशों के पास ऐसे बम थे। उस वक्त इन बमों की वजह से दुनिया के तबाह होने का ज़बरदस्त खतरा पैदा हो गया था। इसलिए सभी देशों ने समझौता करके न सिर्फ़ इन बमों को बल्कि इनको बनाने की सारी जानकारी को भी नष्ट कर दिया। यूँ समझो कि दुनिया से उस खतरनाक हथियार का नाम और निशान दोनों मिट गए। सिर्फ़ क्लासिफाइड फ़ाइल में उसकी जानकारी सुरक्षित रखी गई। बूमर वही जानकारी लेने गया, शायद वह बम भी लेता है। और वह भी ध्रुव के युग से। ध्रुव बूमर जैसे तेज दिमाग वाले और चमत्कारी यंत्रों से लैस अपराधी के सामने कभी टिक नहीं पाएगा। इसलिए तो मैंने तुमको बुलाया है। अब इस दुनिया को तुम ही बचा सकते हो और शायद अपने आप को भी। अपने आप को? अगर बूमर भूतकाल में ध्रुव को मारने में सफल हो गया तो यहाँ पर तुम्हारा नामो निशान मिट जाएगा, क्योंकि ध्रुव ने 2010 तक कोई संतान पैदा नहीं की है। ओ माय, ओ गॉड, बताइए मैं क्या कर सकता हूँ? मैं इस टाइम एक्सप्लोरर को वैसे ही मॉडिफाइड किया है जैसा कि बूमर ने किया था। तुम इसमें बैठकर 2010 में पहुँच सकते हो और बूमर को हराकर ध्रुव को और अपने आप को बचा सकते हो, वरना ना हम रहेंगे ना तुम। मुझे ध्रुव से स्पर्धा करने का इससे अच्छा मौका नहीं मिल सकता। मैं ज़रूर जाऊँगा और इतिहास को ये बता दूँगा कि all time best crime fighter DHRUVISHYA है। आप टाइम एक्सप्लोरर को स्टार्ट करें। ध्रुविश्य एक ऐसी यात्रा पर रवाना हो चुका था जो वन वे थी। बस DHRUVISHYA को यह समझना बाकी था। हमारी पैनल के अनुसार ये इस शो का अब तक का सबसे खतरनाक असाइनमेंट है। इसमें SUPER COMMANDO DHRUV नंबर तेरह को किनारे से लेक के बीच में बने आउट हाउस में पहुँचना है और वहाँ से एक डमी हॉस्टेज को आज़ाद कराना है। पर उसकी ताक में है पाँच खतरनाक हथियारबंद गार्ड्स जो क्रैक शूटर्स हैं। अरे भाई, मेरी लाइनें खत्म हो रही है। कहाँ है तुम्हारा ध्रुव नंबर तेरह? जल्दी बुलाओ उसे। वो तो उसे तो स्टूडियो से मेकअप करके आना था, लगता है रास्ते में कहीं फंस गया। तो पहले बताना था ना, मेरा शॉट शूट कर लो, फिर चाहे पैकअप करो या मेकअप, रिफ्लेक्टर ठीक से पकड़ो। व्हाट द हेल, मेरी आँखें खराब हो गई हैं या? अरे वाह, आ तो गया अपना ध्रुव नंबर तेरह। व्हाट, कितने ध्रुव हैं यहाँ पर? कितने वितने छोड़ो, जल्दी करो, लेक में कूद जाओ। तुमको सेंटर में बने आउट हाउस में पहुँचना है और होस्टेज को लेकर वापस आना है। बस ये ध्यान रखना कि तुमको कोई डमी बुलेट ना लग पाए, वरना तुम खलास। नाउ गो। ओ गॉड, इस युग के लोग तो कहीं कहीं ज्यादा पागल हैं। पुअर ध्रुव। पर इतना तो पक्का है कि मैं ध्रुव के आसपास तक तो पहुँच चुका हूँ। अब पहले मुझे ध्रुव को ढूंढना है ताकि वह बूमर से टकराने से पहले मेरे काबू में आ जाए, क्योंकि बूमर ना तो इतनी जल्दी मुझे मिल पाएगा और ना ही काबू में आएगा। और मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर मुझे ध्रुव से सामना करना है तो मुझे ये खेल जीतना ही होगा। और ये है मेरी फर्स्ट स्ट्राइक। अरे कहाँ गया? एक सेकंड पहले तो यहीं पर था, पानी में भी कहीं नजर नहीं आ रहा है। कमाल है, यही कॉन्टेस्ट, यही कॉन्टेस्ट जीतेगा, लिख ले। पर ये गया कहाँ? वैसे तो अगर मैं चाहूँ तो गायब भी हो सकता हूँ, ऐसे यंत्र और एनर्जीज हैं मेरे पास, लेकिन वे मैंने बूमर के लिए संभाल कर रखे हुए हैं। इनके लिए तो मेरा सिंपल सा वेक्टर कैलकुलेशन ही काफ़ी है। ये क्या कर रहा है? ऐसा तो डुप्लीकेट स्टंटमैन भी नहीं कर, करने को सकता। पर स्कूटर को फुटबॉल में लगा ये करेगा क्या? What power he is. Scooter को सवार सहित उठा लिया। ये तो, ये तो वाटर स्कूटर से बिलियर्ड खेल रहा है। ये कंटेस्टेंट नहीं लग रहा है, इसके सामने तो ध्रुव एक कंटेस्टेंट लगेगा। इसने तो आधा असाइनमेंट पूरा कर लिया। आधा नहीं पूरा कहो, अब गार्ड्स इस पर गोली चलाने की हालत में है ही नहीं। ए भाई, कहीं तुम गुप्त रूप से ध्रुव ही तो नहीं हो? मैं ध्रुव नहीं हूं, मैंने असाइनमेंट पूरा किया, अब मुझे ध्रुव, ध्रुव से मिलवाओ, बुलाओ उसे। अभी कहाँ भैया, अभी तो ये एडवेंचर शूट हुआ है, अगले हफ्ते टेलीकास्ट होगा, फिर पैंतीस कंटेस्टेंट और वो भी जलवा दिखाएँगे, फिर पंद्रह हफ्ते बाद जब ग्रैंड फिनाले होगा तब हम ध्रुव को बुलाएँगे, तब मिल लेना। आखिर सब्र भी तो कोई चीज़ होती है। यानी मेरा अपना कीमती समय लगाना व्यर्थ गया। खैर कोई बात नहीं, मेरे पास एक और तरीका है, डीएनए डीएनए ट्रैकर। डीएनए ट्रैकर? ऐसी चीज़ तो मैंने ना पहले ना कभी देखी ना सुनी। या तो मैं पागल हो गया हूँ या ये कंटेस्टेंट नंबर थर्टीन पागल है। मैं, मैं पागल नहीं हुआ था सर, जाम में फंस गया था। बताइए मुझे क्या करना है। अगर तू नंबर तेरह है तो, तो वो कौन था? DHRUVISHYA ध्रुव की तलाश में था।
और ध्रुव बूमर की तलाश में। ये उस माफिया वाले, माफिया भाई सूटे वाला का गोदाम है जिसे तुम्हारे अनुसार एक अजीबोगरीब शख्स ने मार डाला। आपको शायद मेरी बात पर यकीन नहीं आया। एक ऐसा शख्स जो कॉरिडोर का हवाई जहाज़ बनाकर उड़ गया हो, उस पर विश्वास करना मुश्किल तो होगा ही। एक मिनट, ये ड्रम्स, ये केमिकल इंपोर्ट किए गए हैं। ये तो एक जेनेटिक ड्रग है जो पशुओं में जनसंख्या बढ़ाने के लिए यूज़ की जाती है। और ये सारे ड्रम खाली हैं। ये सूटे वाला माफिया डॉन है या कबाड़ी डॉन? खाली डिब्बे इकट्ठे करने का क्या मतलब? खाली डिब्बे डिब्बे इकट्ठे नहीं किए गए इंस्पेक्टर, इनका केमिकल यहाँ पर निकाला गया है, पर क्यों? बोलो क्यों? मारे गए बाकी माफिया डॉन क्या करते थे? पहले तो हफ़्ता वसूली और मटका जैसे छोटे मोटे और अपराध करते थे, पर इधर वे स्मगलिंग में लिप्त हो गए थे। ये देखो, ये उन चीज़ों की शॉर्ट लिस्ट है जो हमको उन डॉन्स के ठिकानों पर छापों के दौरान मिली है। ये क्या, तुम्हारा बटन आवाज़ भी करता है? बटन है या स्पीकर? टिंग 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 टिंग। ये पेपर आपको कहाँ से मिला? ये पेपर तो वो शायद माफिया डॉन हुजूरा की टेबल से ही लिया गया था। लास्ट लिस्ट हमने वही बनाई थी, पर तुम्हारा बटन? ये बटन एक रेडिएशन डिटेक्टर है। इस पेपर में मामूली सा रेडिएशन। पेपर में रेडिएशन? इस जानकारी को मास डिस्ट्रक्शन की अफवाह से जोड़ दो तो एक ही चीज़ सामने आती है, न्यूक्लियर बम। और इस लिस्ट में छोटे छोटे ऐसे मशीनी पुर्जों का ज़िक्र है जिनका मतलब अब तक पता नहीं चल पाया है। पर बूमर जैसा इंसान जो आश्चर्यजनक तकनीक का मालिक है, उसके लिए तो न्यूक्लियर बम जैसी चीज़ मामूली होनी चाहिए। फिर वह उसे पाने के लिए इतनी कोशिश क्यों कर रहा है? इस युग के लोग तो अब तक ध्रुव की कलाबाजियों पर ही तालियाँ बजाते थे, पर मेरी चमत्कारी कलाबाजियाँ देखकर तो ये अपनी उंगलियाँ ही चबा जाएँगे। और अरे ये ये तो मुझ पर ध्यान ही नहीं दे रहे, जैसे कि ये रोज मेरे जैसा शख्स देखते हैं, पर क्यों? ये रियलिटी शो वाले पब्लिसिटी के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। यार के बी एस सी डी तो पहले से ही काफ़ी पॉपुलर है, पता नहीं फिर ये ऐसे गिमिक्स क्यों करते हैं। ध्रुव जब खुद पॉपुलैरिटी नहीं चाहता तो ये इतना क्यों कर रहे हैं? DHRUVISHYA पॉपुलैरिटी की दौड़ में ध्रुव से एक बार फिर पछड़ पछ, पिछड़ गया था। कैप्टन, तुम्हारे जैसा ही एक शख्स के बी एस सी डी के लेक राजवाड़ी सेट पर करतब करके चला गया। वह कंटेस्टेंट भी नहीं था और तुमको ढूंढ रहा था। चमत्कारी करतब से क्या मतलब है? वह वाटर स्कूटर से बिलियर्ड खेलता है और सुपरमैन जैसी जंप लगाता है। एक जंप में बिल्डिंग पार। एक मिनट, मुझे लगता है तुम जिसकी बात कर रहे हो वह मुझे दिख गया है। ओवर एंड आउट। इस वक्त उस बिल्डिंग की छत तक पहुँचने का सबसे तेज रास्ता यह रैंप है, या यूँ कहूँ कि यह रैंप की मुंडेर। ओ ओ, अभी तक तो मैं ध्रुव के सिग्नल के पास जा रहा था, अब ध्रुव का डीएनए सिग्नल मेरे पास आ रहा है। DHRUV, SUPER COMMANDO DHRUV, साक्षात, यकीन नहीं होता। तुम मुझे पहले से जानते हो और हरकतों से टेक्नोलॉजिकली एडवांस लगते हो। ऐसा लग रहा है कि जैसे कि मैंने अपने मॉडिफाइड वर्जन के सामने खड़ा हूँ।
यानी तुम वहीं से आए हो जहाँ से बूमर आया। कौन हो तुम लोग? और यहाँ आने का तुम्हारा मकसद क्या है? बिल्कुल सही लॉजिक, स्पॉट ऑन। पर मुझे ये जानकर आश्चर्य हुआ कि तुम बूमर से मिल चुके हो, लेकिन फिर भी ज़िंदा हो। यह तुम बूमर से पूछना, अगर वह मेरे हाथों से बचकर भाग ना जाता तो ये सवाल मैं तुमसे ना पूछ रहा होता। न्यूक्लियर डिवाइस हासिल करने के पीछे तुम लोगों का क्या मकसद है? ये तो कुछ वैसे ही हुआ जैसे कि कोई पिस्तौलधारी तलवार बनाने की कोशिश कर रहा हो। यानी तुम न्यूक्लियर डिवाइस के बारे में भी जानते हो। I can't believe it. पहली बार तुम बूमर से बचे नहीं थे, बल्कि बूमर ने तुमको छोड़ दिया होगा। पर दूसरी बार बूमर ऐसा नहीं करेगा, इसलिए मुझे तुमको बूमर से दूर रखना होगा। बूमर को रोक पाना तुम्हारे बस की बात नहीं है। कोशिश मत करो ध्रुव, ये स्प्रिंग रे होल्ड जिस तकनीक से बनी है तुम उसके बारे में कभी सोच भी नहीं सकते। ये मैटर एनर्जी के कॉइल्स हैं और मेरे ब्रेसलेट से अलग होकर ये सॉलिड हो जाएँगे और तुमको और भी जकड़ा ज़्यादा जकड़ेंगे। ची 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 ची, मैंने सोचा नहीं था कि तुमको हराना इतना आसान। आ ये क्या था? बर्ड हिट। किरणों में एक ही कमज़ोरी होती है, वे सामने अवरोध आते ही रुक जाती हैं और यह काम मुझे रोज के सॉलिड होने से, रेज के सॉलिड होने से पहले ही करना था और वह मैंने कर लिया। अब बताओ कौन हो तुम? मेरे जैसा रूप क्यों बना हुआ और बूमर से तुम्हारा क्या संबंध है? तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं राज कॉमिक्स में सुपर कमांडो ध्रुव के कॉमिक विशेषांक DHRUVISHYA के तीसरे भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।